जय श्री राम मित्रों, डिक्टेशन स्टार्ट। संक्षेप में मामले के तथ्य ये हैं कि याची जिला जयपुर शहर के रायपुर ग्राम स्थित उचित मूल्य की दुकान का डीलर है। विराम। उसके विरुद्ध की गई शिकायतों के आधार पर तारीख 27 जुलाई कौमा 2022 के विरुद्ध निलंबन आदेश जारी किया गया। विराम। तत्पश्चात उसके विरुद्ध जांच की गई और प्रत्यर्थी संख्या दो अर्थात जिला आपूर्ति अधिकारी द्वारा तारीख 25 अगस्त कौमा 2022 को उसको आवंटित उचित मूल्य की दुकान की अनुज्ञप्ति रद्द कर दी गई। विराम। याची ने रद्दकरण आदेश के विरुद्ध अपील फाइल की कौमा जिसको भी तारीख 28 सितंबर कौमा 2022 को अदम पैरवी में खारिज कर दिया गया। विराम। याची ने अपील को <clears throat> पुनः बहाल किए जाने के प्रयोजनार्थ आवेदन फाइल किया, जिसको भी तारीख 12 अक्टूबर कौमा 2022 को अस्वीकृत कर दिया गया। विराम। इन्हीं कारणों रिट याचिका फाइल की गई जो 2021 की रिट याचिका संख्या तेरह जीरो बाईस है और इस न्यायालय द्वारा तारीख 22 फरवरी कौमा 2022 को पारित आदेशानुसार अपील को पुनः बहाल कर दिया गया और उस पर गुणागुण के आधार पर सुनवाई की गई और अंततः तारीख 23 जनवरी कॉमा 2022 को खारिज कर दी गई। विराम। इसी दौरान याची के विरुद्ध 1955 के आवश्यक वस्तु अधिनियम की धारा तीन ओब्लिक सात के अधीन दांडिक अभियोजन आरंभ किया गया। विराम। इस अभियोजन में तारीख 5 मई कोमा 2022 को याची को दोष मुक्त कर दिया गया। विराम। मध्य प्रदेश राज्य ने दोष मुक्ति के आदेश के विरुद्ध तारीख 17 जून कोमा 2021 को अपील फ़ाइल की। विराम। याची ने भी <coughs> दोष मुक्ति आदेश का लाभ लेने के प्रयोजनार्थ यह रिट याचिका फ़ाइल की है और दावा किया है कि चूँकि दांडिक मामले में उसकी दोष मुक्ति हो चुकी है कॉमा जिसके परिणाम स्वरूप उसकी अनुज्ञप्ति के रद्दकरण आदेश की पुष्टिकरण आदेश को अपास्त किया जाए और याची की अनुज्ञप्ति को पुनः बहाल किया जाए। विराम। पैरा चेंज। राज्य की ओर से उपस्थित विद्वान स्थायी काउंसिल ने उत्तर देते हुए निवेदन किया कि याची को उस आदेश कोमा जिसके द्वारा अनुज्ञप्ति को तारीख 22 अप्रैल कोमा 2022 के आदेश द्वारा रद्द किया गया और अपीली फोरम द्वारा तारीख 25 दिसंबर कौमा 2022 को पारित आदेश कौमा जिसके द्वारा रद्दकरण आदेश की पुष्टि की गई कौमा को चुनौती देने का सदैव ही अवसर उपलब्ध था और उसको दांडिक मामले की समाप्ति की प्रतीक्षा नहीं करनी चाहिए थी। और इसलिए उन्होंने निवेदन किया कि रिट याचिका अत्यधिक विलंबित है और याची को तारीख 4 अप्रैल कौमा 2022 को दांडिक न्यायालय द्वारा पारित आदेश का कोई लाभ प्राप्त नहीं हो सकता। विराम। विद्वान स्थायी काउंसिल ने आगे निवेदन किया कि तारीख 1 अप्रैल कौमा 2022 का आदेश के विरुद्ध अपील की जा चुकी है और इसलिए याची विचारण न्यायालय द्वारा दांडिक मामले में पारित आदेश का कोई भी लाभ नहीं ले सकता। विराम। विद्वान स्थायी काउंसिल ने आगे निवेदन किया कि विभाग द्वारा पारित आदेश अधिसंभाव्यता की प्रबलता के सिद्धांत पर आधारित है कौमा जबकि दांडिक न्यायालय द्वारा पारित आदेश कड़ाई पूर्वक दायित्व के सिद्धांत पर आधारित है और।
इसलिए याची दांडिक मामले में विचारण न्यायालय द्वारा पारित आदेश का कोई लाभ नहीं ले सकता। विराम। याची के विद्वान काउंसिल और विद्वान स्थायी काउंसिल को सुनने के पश्चात इस न्यायालय का यह निश्चयात्मक मत है कि याची ने अत्यधिक विलंब के साथ इस न्यायालय की शरण ली। विराम। स्टॉप। धन्यवाद।